हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सबकी तैयारी अच्छी चल रही है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रहेगा कि कंटिन्यूटी आपकी नहीं बन पा रही है। आप दो तीन दिन तक अच्छे से पढ़ाई करते हैं, जो शेड्यूल आपने इनिशियली बनाया था वो आप दो दिन कंटिन्यू करते हैं, फिर आपका ब्रेक आ जाता है, फिर दो दिन कंटिन्यू करते हैं, फिर ब्रेक आ जाता है और आप कंटिन्यूटी में पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए आपका motivation काफी डाउन चला जा रहा है। इस टॉपिक पे हम आज बात करेंगे। इस टॉपिक पे जाने से पहले मैं आपको बता दूं, आज सेवन जून को मेरा बर्थडे है और इसी खुशी में मैं आपको अपनी एप्लीकेशन पे हर एक टेस्ट सीरीज पे, हर एक कोर्स पे जो भी अवेलेबल है सभी पे 50% ऑफ आपको दे रहा हूं। आपको सिंपली कोड यूज करना है BIRTHDAY50। आपको सारे लिंक और एप्लीकेशन के लिंक, वेबसाइट के लिंक, हर चीज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप टेस्ट सीरीज अपना लैपटॉप पीसी में भी दे सकते हैं, आप मोबाइल में भी दे सकते हैं, जैसा भी आपको सूटेबल लगे वैसे आप दे सकते हैं। चलिए अपने टॉपिक पे आते हैं। जब आपका इनिशियल जो कोर्स था इतने साइज का था, मैंने आपको बताया था कि अगर आपको 10 महीने का ड्यूरेशन में कंप्लीट करना है तो इसको आपको 10 पार्ट में डिवाइड करना है और इन 10 पार्ट में डिवाइड करने के बाद एक महीने का जो टारगेट है वो आपको चार पार्ट में डिवाइड करना है, मतलब कि हर वीक का आपका टारगेटेड होना चाहिए और उस वीक का आप डिवाइड करके एक दिन का ला सकते हैं। एक दिन का प्लस माइनस आपका अगर फॉलो हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो आपका वीकली जो शेड्यूल है वो फॉलो हो जाना चाहिए। एक बार आपका वीकली शेड्यूल फॉलो हो गया, इसका मतलब ये है कि चार वीक बाद आपका महीने का शेड्यूल कंप्लीट हो जाएगा और इसी टाइप से आप कंटिन्यू करेंगे तो डेफिनेटली आपका जो दस महीने का बारह महीने का शेड्यूल आपका है, जितने भी टाइम आपने अपनी पढ़ाई को दिया है वो आपका हंड्रेड परसेंट फॉलो हो जाएगा। और हंड्रेड परसेंट अगर आपका फॉलो हो जाता है, मैं तो ये कहता हूं कि अगर नाइंटी परसेंट भी फॉलो हो जाता है तो आपकी रैंक बहुत बढ़िया आने वाली है। हम लोगों के साथ प्रॉब्लम यही आती है कि हम इनिशियली स्टार्ट तो करते हैं इस लेवल के motivation से, बट बाय द टाइम वो धीरे धीरे कम होने लगता है, है ना। बहुत सारे लोगों का कम होता है बट शूट करता है बीच में, फिर कम होता है, फिर ऊपर जाता है, ये चल जाएगा, बट आपका जो डिग्रेडेशन आता चला जाता है वो नहीं चलेगा। अभी भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, अगर आपने ठीक से पढ़ाई नहीं करी है, ठीक से आपने अपना शेड्यूल फॉलो नहीं किया है, तो बाकी बच्चों के कंपैरेटिव जिन्होंने पहले ठीक से अपना पढ़ाई चालू कर दी थी और अच्छे से उन्होंने शेड्यूल फॉलो किया अभी तक का, उनके कंपैरेटिव अगले दो महीने आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, बट हाँ अगले दो महीने बाद आप उनके सेम लेवल पे आ जाओगे। ठीक है, इसके लिए आपको सिंपल मैं तरीका बता देता हूं। बहुत बार ऐसा होता है कि मैंने जो डेली टारगेट सेट किया है या जो मैंने वीकली टारगेट सेट किया है वो मेरी इनिशियल कैपेसिटी के इतना ज्यादा है कि मैं उसको पूरा कर ही नहीं सकता हूं, अनलेस कि मैं बारह से चौदह घंटा ना बैठूं। ठीक है, इसका मैं सिंपल तरीके से आपको बता दूं कि जब मैंने तैयारी स्टार्ट करी थी तो हंड्रेड क्वेश्चन पर डे मैं नहीं कर सकता था। तैयारी जब मैंने चालू करी तो मेरे 25 से 30 क्वेश्चन पर डे होते थे, ठीक है। 25 से 30 क्वेश्चन पर डे मेरा इनिशियली मई के महीने में होते थे, मिड मई में आ, मेरा तैयारी चालू हुई थी और नवंबर दिसंबर के एंड में आते आते, है ना, मिड दिसंबर में सिलेबस कंप्लीट हुआ, दिसंबर के एंड में आते आते जो एफिशिएंसी है वो 250 क्वेश्चंस पर डे तक चली गई थी। अब डे वन अगर मैं सोचता कि मुझे 250 क्वेश्चन पर डे करने हैं नवंबर दिसंबर में जाके, क्योंकि रिवीजन का लोड भी रहेगा और मेरा जो एग्जिस्टिंग सब्जेक्ट है वो भी चलता रहेगा, तो उस ड्यूरेशन मेरे को इतने सारे क्वेश्चंस करने हैं, थ्योरी भी करनी है और मेरे को टेस्ट सीरीज भी देनी है। तो ये सारी चीज अगर मैं मई के महीने में सोचता तो मेरे को लगता कि मेरे अभी 25-30 क्वेश्चन हो रहे हैं, इसको मैं 250 ले जाना मतलब 10 टाइम एफिशिएंसी कैसे आएगी, पॉसिबल नहीं है। अगर कोई मुझे सजेस्ट कर रहा है कि आप दिन में इतना क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा तो वो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। इनिशियली जो हमारी एफिशिएंसी होती है वो काफी कम होती है, बट वो एफिशिएंसी धीरे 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 करके बढ़ानी पड़ती है, है ना। तो आप लोगों को सिंपली आपसे जितना हो पा रहा है एक वीक में वो आप करो, है ना, बट उसमें कंटिन्यूटी रखनी है। कंटिन्यूटी ब्रेक हुई तो आप चाहे कितना भी लाइट अपना इनिशियल स्टार्टिंग रख लो, कितना हैवी स्टार्टिंग रख लो, बट अगर कंटिन्यूटी नहीं बन मेंटेन हो पाई, कंटिन्यूटी नहीं रख पाए तो डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम आएगी, आपका motivation डाउन जाएगा। उसका सिंपल तरीका ये है कि आप पूरा जो आपका सिलेबस है उसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड ना करके आप सिंपली पहला वीक का बहुत लाइट रखो। फॉर एग्जाम्पल आपने 30 क्वेश्चन पर डे रखा और दो चैप्टर पर डे रखा, ठीक है, इतना आप करो। फिर हफ्ते भर अगर आप ये शेड्यूल फॉलो कर सकते हैं तो हफ्ते भर में आपकी हैबिट भी हो जाएगी, आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस भी आएगा कि मैं जो अपने लिए सेट कर रहा हूं मैं कर लेता हूं। एक हफ्ते बाद आप सिंपली उस टारगेट को थोड़ा सा बढ़ा दो, दो की जगह तीन चैप्टर कर दो, तीस की जगह चालीस क्वेश्चन कर दो। इस टाइप से धीरे धीरे आप वर्कलोड बढ़ाएंगे। जिस वीक में आपका वर्कलोड इतना हो जाए कि आपका हंड्रेड परसेंट जो आपने रखा था वो अचीव नहीं हुआ, नाइनटी नाइनटी फाइव तक पहुंचा, वहां पे जाके आप पर डे की एफिशिएंसी को होल्ड पे कर सकते हैं जब तक आपकी फर्दर एफिशिएंसी इंप्रूव ना हो जाए, ठीक है। पूरी चीज मैं एकदम एक बार फिर से समराइज कर देता हूं। अगर आप शेड्यूल अपना फॉलो नहीं कर पा रहे हैं जो हमने पर डे का सेट किया था, जो मैंने अर्लियर अपनी वीडियो में बताया था, पूरा आपको 275 डेज का मैंने शेड्यूल जो दिया था आप फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, तो अभी भी आप स्टार्ट करेंगे तो आप कैचअप कर लेंगे, गिवन that कि आपका जो अगला दो महीना बहुत टफ और हार्ड जाने वाला है, क्योंकि 275 दिन आपके लिए बचे नहीं होंगे GATE exam के लिए, ठीक है। तो आपको थोड़ा कवर अप करना पड़ेगा, बट कवर अप हो जाएगा, एफिशिएंसी बाद में बहुत बढ़ जाती है। इनिशियल स्टेज पे आपका एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए एक वीक के लिए आप बिना कोई टारगेट के पर डे नॉर्मल जो आप मेहनत करते हैं उस हिसाब से कवर करिए, ठीक है। एक हफ्ते में देखिए आपने बिना टारगेट रखे कितना कवर कर लिया है। एक हफ्ते बाद आप अपना टारगेट सेट करो कि पिछले एक हफ्ते में मैंने बिना कोई डिस्टरबेंस के सिंपल कंटिन्यूटी अपनी रखिए, सिंपल अपनी स्पीड रखिए, उसके हिसाब से मैंने इतना सिलेबस कर लिया तो अगले हफ़्ते में फिर से मैं इतना सिलेबस कर लूँगा, ठीक है? तो थोड़ा सा उससे बढ़ा के रखें, तीसरे हफ़्ते में और थोड़ा सा बढ़ाए और चौथे हफ़्ते में और थोड़ा सा बढ़ाए, ऐसे धीरे धीरे आपकी एफिशिएंसी डेफिनेटली बढ़ जाएगी। डे वन से किसी भी स्टूडेंट की एफिशिएंसी नहीं बढ़ती है। जिन भी बच्चों ने 2023 का और 2022 के exam के बाद मुझे बताया कि आपका थ्री राउंड मेथड बहुत हेल्पफुल रहा था, उन सबका कहना यह था कि 100 क्वेश्चंस पर डे जो हमने किए थे, इनिशियली हम 100 क्वेश्चन पर डे पे नहीं आए थे, बट धीरे धीरे आ गए थे। आप अगर 30 क्वेश्चन पर डे कर रहे हैं तो आप डेली दो दो क्वेश्चन बढ़ा दो, ठीक है, अगले 35 दिन में आप 100 क्वेश्चन पर डे पे पहुँच जाएँगे, ठीक है। आज 30 कर रहे हैं, कल 32 करें, परसों 34 करें, इस टाइप से बढ़ते चले जाएँ तो आपको डिफिकल्टी नहीं आएगी, धीरे धीरे आपकी बॉडी की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। इंसान की ब्रेन की और शरीर की यही कैपेबिलिटीज है कि आप जिस भी चीज को जिस तरीके से ट्रेन करेंगे शिद्दत के साथ, वो ट्रेन हो जाएगा और आप इजीली अपने लिए बड़े से बड़े टारगेट को अचीव कर लेंगे, ठीक है। जो बच्चा ये चीज 100% फॉलो करेगा पर डे, आप चाहे आज 10 क्वेश्चन कर रहे हैं, चाहे 20 कर रहे हैं, चाहे 30 क्वेश्चन कर रहे हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता है। आप डेली दो दो क्वेश्चन बढ़ाएँ। आप पहले एक वीक का अपना जो शेड्यूल है उसमें टारगेट ना रखें, बिना टारगेट पढ़ें। अगले वीक में पिछले वीक के एक्सपीरियंस के बेसिस पे टारगेट बनाएँ, उससे अगले वीक में टारगेट्स और बढ़ाते चले जाएँ, ठीक है। ऐसा आप कंटिन्यूएशन में रखेंगे तो आपका महीने डेढ़ महीने में एफिशिएंसी बहुत अच्छी हो जाएगी, महीने डेढ़ महीने में आपकी स्पीड भी बहुत अच्छी हो जाएगी और डेफिनेटली आप अपना सिलेबस बहुत इजीली कवर कर लेंगे और रैंक बहुत बढ़िया आ जाएगी। लापरवाही बरतेंगे तो उसका कोई सोल्यूशन नहीं है, ठीक है। चलिए, इसके अलावा आपका कोई डाउट क्वेरी है तो आप कमेंट में डाल सकते हैं। हाँ, अगले दो दिन के लिए जो BIRTHDAY50 कोड है वो काम करेगा, तो आप यूटिलाइज कर सकते हैं वेबसाइट और एप्लीकेशन पे। All the best.